नमस्ते मैं डॉक्टर निपुन पुराणिक अपोलो हॉस्पिटल इंदौर में इंटर्मेंशन लिरॉलोजिस्ट और स्ट्रोक स्पेशलिस्ट हूँ आज मैं आपको ब्रेन अटायक या लक्वे से बचने के कुछ महतुपून उपाय बताना चाहूँगा जैसा कि हम सब जानते हैं कि ब्रेन अटायक या लक्वा एक बहुत ही गंभीर विमारी है लेकिन अगर हम कुछ बातों का ध्यान रखें तो इससे हम आसानी से बच सकते हैं सबसे पहला बचने का उपाय है हाई ब्लड प्रेशर की जांच कराना और उसका ट्रीटमेंट लेना यह सबसे महतुपून कारण होता है लकवे के अटायक का और अगर किसी को हाई ब्लड प्रेशर है तो उसका रेगुलर ट्रीटमेंट लेना बहुत जरूरी है दूसरा मुख्य बचने का उपाय है regular exercise या नियमित व्यायाम करना आजकल बहुत physical in activity बहुत common हो गई है अगर हम नियमित व्यायाम करेंगे इससे कहते हैं कि 30 minutes तक अगर हम aerobic activity रोज करते हैं या at least week में 5 days करते हैं तो हम इससे लकवे के attack पे बच सकते हैं तीसरा important का बचने का उपाय है अगर जो diabetic है तो उसका अगर अपने control करेंगे और लियमित treatment लेंगे वो एक महतुपून बात है चौथा उच चरबी वाले मरीज या हाई lipid वाले मरीजों को भी अपना regular treatment लेना चाहिए पांचवा अगर heart disease है मरीज को तो heart disease का treatment regularly लेना चाहिए क्योंकि heart disease वाले मरीजों को लगवे के attack की संभावना अधिक होती है धुम्रपान करने वाले मरीजों को धुम्रपान तुरंत ही छोड़ना चाहिए क्योंकि धुम्रपान करने से stroke के chances बढ़ जाते हैं उसी प्रकार से ज्यादा मात्रा में मदिरा पीना या शराप का सेवन करने से भी stroke का incidence बढ़ जाता है और लास्ट में मैं कहूंगा कि अगर वजन आपका जादा है तो उसे घटाने का प्रयास करिए और संतुलित आहार लीजिए जिसमें फल, हरी सबजियां और nuts उनकी मात्रा जादा होनी चाहिए और ज्यादा नमक या तेल घी वाले खाने से बची अगर हम इन सब बातों का ध्यान रखेंगे तो हम तो stroke या brain attack से बचा जा सकता है धन्यवाद प्रयाद